नमोस्तु गुरुदेव। अभी हम अभी जनकपुरी में अभी panchkalyanak जो प्रतिष्ठा महोत्सव हुआ है उसमें हमारे परिवार की तरफ से श्री मल्लीनाथ भगवान की वेदी स्थापित की गई है, उस पर प्रतिमा हमारी तरफ से स्थापित की गई है, तो उससे हमारे जीवन में क्या लाभ घटित होगा, कृपया इस शंका का समाधान करें। नमोस्तु गुरुदेव।
भगवान महावीर स्वामी की दिव्य ध्वनि में और उनके ही आगम ग्रंथों में हमें पढ़ने को बहुत कुछ मिलता है इसके बारे में कि मंदिर बनवाना, वेदी बनवाना, प्रतिमाओं को स्थापन करना महान फल, फल की प्राप्ति बताई है। मैंने एक बार ग्रंथ में पढ़ा था, उसमें लिखा था जो भक्त न्याय नीति से और भक्ति भाव से, भक्ति भाव से राई के दाने के बराबर प्रतिमा का निर्माण और धनिया के पत्ते के बराबर मंदिर का निर्माण। कितना छोटी सी बात बताइए, देखिए धनिया का पत्ता कितना बड़ा होता है, इतना छोटा सा होता है, और राई कितनी छोटी होती है। मतलब इतनी राई के बराबर प्रतिमा और धनिया के पत्ते के बराबर मंदिर का निर्माण भक्ति भाव से करता है और न्याय नीति के धन से करता है, तो उसको तीर्थंकर प्रगति का बंध होता है, ऐसा बताया आगम में। मतलब कि वो भी आगामी काल में जाकर के अरहंत परमात्मा, तीर्थंकर परमात्मा होता है। इसका मतलब है कि जो भी व्यक्ति प्रतिमाओं को स्थापित करते हैं, वेदियाँ बनवाते हैं, मंदिर का, जिनालय का निर्माण कराते हैं, और शास्त्र में और अच्छी बात लिखी है कि यदि, यदि आप प्राचीन मंदिर का जीर्णोद्धार करते हैं, हजार नए मंदिर बनाने की अपेक्षा एक जो है प्राचीन तीर्थ का उद्धार कराते हैं तो साक्षात इस जीवन में भी सुख मिलता है और आगामी काल में वह जीव जो है स्वयं मोक्षगामी बन जाता है। ऐसे फलों की प्राप्ति लिखी गई है। तो निश्चित ही आपका परिवार जो है, जो धर्मचंद जी परिवार है, जिन्होंने इस प्रकार का, अ, ये अपने मन में भाव रखा था एक महान वेदी बनने का, बनाने का और प्रतिमा स्थापन करने का, ये भाव जीवन में बहुत ही कम मिल पाते हैं, दुर्लभ परिणाम है, दुर्लभ भाव हैं। और निश्चित ही आपने यह अधिकार ऐसा किया है और आपके परिवार ने भक्ति भाव से किया है, तो इसका फल आपको इस लोक में भी, इस जीवन में भी सुख देगा और परलोक में भी महान सुख की प्राप्ति तुम्हें देगा।
नमोस्तु महाराज मेरा नाम लांतव जैन है और मैं जनकपुरी से हूँ। मेरे मन में एक शंका है कि मैंने महीने में चार दिन अभिषेक करने का नियम लिया है तो उससे मेरे जीवन में क्या घटित होगा? क्या मुझे उसका लाभ मिलेगा? कृपया शंका का समाधान कीजिए।
अभिषेक का नियम सबसे बड़ा नियम है। मैं कहा करता हूँ माता पिताओं से कि आप अपने बच्चों के हाथ में प्रभु का कलश, अभिषेक का कलश पकड़ा दो। यदि आपने अपने बच्चे के हाथ में भगवान का कलश पकड़ा दिया अभिषेक का, तो कभी भी वह गलत चीज़ अपने हाथ में नहीं पकड़ेगा। जैसे शराब की बोतल है और भी ऐसी चीज़ें होती हैं जो असेवनीय होती हैं, जो खाने योग्य पीने योग्य नहीं होती हैं। तो कितना बड़ा फल है। क्यों? वो जानता है मैं भगवान का अभिषेक करके आया हूँ, मैं गलत काम कैसे कर सकता हूँ। तो उसके जीवन में कभी भी गलत काम नहीं होते हैं और ना वो कर पाता है। इसलिए अभिषेक का कलश करने का सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है। दूसरी बात है, प्रातःकाल उठोगे तो आलस प्रमाद दूर होगा। जैसे ही आप प्रभु को स्पर्श करोगे आपके मन के जितने विकार हैं वो दूर हो जाएंगे, मन की गंदगी सब दूर हो जाएगी और प्रभु से जुड़ने से तुम्हारे जीवन में सकारात्मक सोचा जाएगी। जितनी नकारात्मक ऊर्जा है वो सारी की सारी ऊर्जा दूर हो जाती है और हम सकारात्मक हो जाते हैं। तीसरा फायदा ये है, आरोग्यता की प्राप्ति होती है। जैसे ही हम प्रभु को स्पर्श करते हैं तो हमारा जो ब्लड है, सर्कुलेशन है ब्लड का, वो अच्छी तरह से होने लगता है। जितने ब्लॉकेज हैं वो दूर हो जाते हैं और जिससे हमें आरोग्यता की भी प्राप्ति होती है। तो अभिषेक साइंटिफिक भी है, वैज्ञानिक भी है, धार्मिक भी है, नैतिकता भी है, आध्यात्मिकता भी है। बहुत सारे प्रकार के फायदे हमें जीवन में मिला करते हैं। और अंतिम बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जो भगवान का अभिषेक करता है उसी का तो आगे जाके पांडुकशिला में अभिषेक होता है। तो यदि आपको भी जैसे भगवान का पांडुकशिला में अभिषेक होता है अरहंत तीर्थंकर बन करके, यदि इस प्रकार के भावना हो तो अपने जीवन में प्रभु का अभिषेक के लिए जरूर जाना चाहिए। प्रातःकाल स्नान करके घर आदि में आप मंदिर जाइए और वहाँ पर शुद्ध वस्त्रों को पहन करके प्रभु का अभिषेक कीजिए। मुझे बड़ी खुशी होती है जब ऐसे युवा लोग, ऐसे हमारे बच्चे लोग जो हैं इस प्रकार के नियम लेते हैं तो कितनी हमें खुशी मिलती है कि हमारी सच्ची प्रभावना जिन शासन की प्रभावना हो रही है। यदि बच्चा अभिषेक से लगता है, मंदिर से जुड़ता है, तो मैं नियम से कह सकता हूँ कभी उसके जीवन में बुराई नहीं आ सकती है। वह व्यक्ति न्याय नीति से अपना जीवन जिएगा, समाज को, परिवार को खुश रखेगा, स्वयं स्वस्थ रहेगा और सबको भी स्वस्थ रखेगा। यदि इस प्रकार से हमारे बच्चे जिन शासन से, jain dharm से, जिन अभिषेक और जिन गुरु आदि से जुड़ते हैं तो।
नमोस्तु गुरुदेव, मेरा नाम नवधा जैन है और मैं जनकपुरी से हूँ। मुझे एक शंका है कि जैसे पुरुष लोग अभिषेक करते हैं और हम स्त्रियाँ सिर्फ देख सकती हैं, तो इसमें हमें क्या लाभ है? इस शंका का समाधान कीजिए। नमोस्तु गुरुदेव।
पुरुष लोग अभिषेक करते हैं और महिला लोग अभिषेक देखते हैं।
कहीं-कहीं ऐसी भी व्यवस्थाएं हैं जहाँ पर महिलाएं भी अभिषेक कर सकती हैं। हमारे jain dharm में दो धाराएं वर्तमान में प्रचलित हैं, कहीं पर महिलाएं करती हैं और कहीं पर नहीं करती हैं। बात करने और ना करने का नहीं है, बात है भावों का। कोई करके करती हैं, कोई देख के भाव बनाते हैं। बात यह है कि हम अब भगवान से जुड़ सकें। किस प्रकार से जुड़ सकें? स्वयं करके जुड़ सकें या कोई दूसरा व्यक्ति कर रहा हो तो उसकी अनुमोदना से जुड़ सके। जैसे महाराज जी का आहार चल रहा हो तो एक व्यक्ति आहार दे रहा है, हो सकता है एक व्यक्ति आहार नहीं दे पा रहा हो, लेकिन आहार की अनुमोदना तो कर रहा है कि मेरे गुरुदेव का निर्विघ्न आहार हो, निरंतराय आहार हो, यह आहार से उनका जीवन स्वस्थ रहे, रत्नत्रय का पालन हो। इस प्रकार के जो उसकी भाव हैं, इस भाव से भी वह आहार का ही फल प्राप्त कर लेता है। ऐसे ही महिला लोग भी यदि पुरुष लोग अभिषेक कर रहे हैं और वो देख करके अनुमोदना करती है कि काश मुझे भी अवसर मिलता तो मैं भी प्रभु का अभिषेक करती, तो इस प्रकार का जो विचार है, जो भाव है, इससे भी उसे उतना ही फल की प्राप्ति हो रही है जितना करने वाला अभिषेक कर रहा है। और यदि तुम्हारे मन में इस प्रकार का भाव आता है तो बहुत ही अच्छा भाव है और इस प्रकार का भाव आना ही चाहिए कि मुझे साक्षात जिनेंद्र भगवान का अभिषेक करने का, स्पर्श करने का, दर्शन करने का फल मुझे मिलता रहे। मेरे जीवन में यदि कोई पुण्य हो तो सबसे बड़ा पुण्य यही है कि मैं प्रभु का अभिषेक, पूजा पाठ, शांति और गुरुओं की भक्ति आदि इस प्रकार से कर सकूं। और तुम्हारे मन में इस प्रकार का विचार आया है तो ये बहुत ही उत्तम विचार है और ऐसा विचार आना चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि महिलाओं को प्रतिदिन प्रातःकाल मंदिर में जाना चाहिए और जिस प्रकार से पुरुष लोग अभिषेक करते हैं तो उस अभिषेक को देख करके बहुत अनुमोदना करना चाहिए, जय जयकार करना चाहिए, जिससे उनकी स्त्री पर्याय का छेद होगा और वो भी पुनः पुरुष बन करके प्रभु का अभिषेक करके आत्मकल्याण कर पाएंगे।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।